दोस्तों खर्गोस के पानी ना पीने से क्या क्या प्राबलम होते हैं और खर्गोस को पानी पिलाना क्यों जरूरी है और कितने दिन के होने के बाद खर्गोस को पानी पिलाना शुरू करते हैं गाई जैसे बहुत सारे सब्सक्राइबर भाईयों का कमेंट मुझे आया हुआ है कि सर इस पर भी एक वीडियो बनाओ तो गाई खरगोस पानी क्यों नहीं पीता है और खरगोस को पानी ना पीने से क्या क्या प्राबलम हो सकती है और खरगोष को पानी पिलाना जरूरी है या नहीं सब कुछ आज हम इस वीडियो में completely जानेंगे तो गाईज बने रही है आप हमारे साथ वीडियो में आइंड तक नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आरके मौरिया और आप देख रहे हैं आरके पेटरेवी टैन अनिमल्स दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पर मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है गाईज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि खरगोष पानी क्यो नहीं पीते हैं खरगोष के पानी ना पीने के क्या क्या कारण है क्या क्या रीजन से गाईज अगर आप अपने रैबिट को ज़्यादा पानी वाला चीज जैसे हरे नरमचारे मूली के पत्ते, पत्ता गोभी, गोभी के पत्ते, हरी धनिया, पालक, तर्बूज, खीरा, गाजर, सेप, पीता, सलजम, चुकंदर और तमाम परकार के ऐसे हरे पत्ते, फल, फ्रोट, बीजी टेबल्स यानि सबजिया वगेरा ज़्यादा खिलाते हैं तो ऐसे सिच्वेशन में भी खरगोष पानी बहुत कम पीते हैं, या समझ लो की ना के बराबर ही पीते हैं, और गाजर, आप ठंड के मौसम में अपने खरगोष को बहुत ज़्यादा ठंडा पानी देते हैं, तब भी खरगोष पानी नहीं पीते हैं, और गाजर, कभी-कभी जब क कोई भी जानोर हो या फिर इनसान सबके लिए बहुत ही ज़रूरी होता है जैसा कि आप सबी को काफी अच्छे से पता है गाईज पानिना पीने की वज़े से आपके खरगोश को गैज की प्राबलम हो सकती है उसका हाजमा खराब हो सकता है वो लाल सफे, पीला अलग अलग रंग के पेसाब करने लगेगा और गाईज आपके खरगोस को पानी ना पीने की वज़ा से उन्हें अंदुरूनी इंफेक्षन होने का भी खत्रा बराबर बना रहता है और गाईज अब बात करते हैं कि खरगोस कितने उम्र से पानी पीना शुरू करता है क्योंकि गाईज इस पर भी मुझे काफी सारा कमेंट आया हुआ है कि सर खरगोस कितने उम्र में पानी पीना शुरू करता है तो गाईज जब खरगोस के छोटे-छोटे बच्चे 14-15 दिन के हो जाते हैं तब वो कुछ न कुछ खाना इस्टार्ट कर देते हैं और 13-14 या 15 दिन के हो जाने पर खरगोस के छोटे-छोटे बच्चे पानी पीना भी शुरू कर देते हैं तो गाई जाज से आपकी ये टेंसन भी दूर अब 13-15 दिन के बच्चे होने के बाद आप उन्हें पानी दे सकते हैं और गाई जब बात करते हैं कि खरगोस को पानी कब देना चाहिए तो गाई आप अपने खरगोस को हमेशा जो पानी आप खुद पीने के लिए यूज करते हैं वही पानी दे सकते हैं अगर आप अपने खरगोस को दिन भर में 2-3 बार या 4 बार पानी पिलाते हैं या खरगोस पानी पीते हैं तो काफी बेटर है लेकिन गाई अगर आपका खरगोस ज्यादा नरम चारा फल फ्रूट्स आ दिखाता है और एक से दो बार ही पानी पीता है तो भी जरासा भी प्रावलम नहीं है क्योंकि गाई खरगोस इन सब चीजों से काफी पानी अबजर्ब कर लेते हैं और गाई अगर आपका खरगोस एकदम से पानी नहीं पीता है तो आप उसे है यानि सूखी घास और पैलेट्स हो गएरा एक से दो परसेंट ज़्यादा ही दीजिए बहुत ज़्यादा नहीं और आप उसके पास पानी हमेशा रखिए और इससे भी उसके पानी पीने का चांस काफी बढ़ जाएगा और गाईज अगर आपको लगता है कि आपका खरगोस एकदम से पानी नहीं पी रहा है तब आप उसको ऐसे पानी पिलाएं जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं गाईज आप अपने खरगोष को जो पानी नहीं पीता है ऐसे ही पकड़ कर दिन भर में कम से कम दो बार या तीन बार जब भी आपको टाइम मिले पिलाए और गाईज आप आज से ही अगर नए है या पहली बार आपके मादा खरगोष ने बच्चे दिये हैं तो आप पानी प करने की पूरी कुछिस करेंगे तो गाईज आज होब कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए चैनल पर नाया है तो सब्सक्राइब कीजिए आपके यार दोस्तों के पास भी रैविट है तो उन्हें भी सेयर कीजिए जिससे ज जानकारी उनको भी मिल सके तो चलिए गाईज मिलते हैं किसी नेक्ट वीडियो में किसी और इन्फार्मेटिव वीडियो के साथ तब तक आप अपने पे ट्रैविट के साथ स्वस्त रहिए मस्त रहिए अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए हमारे चैनल से स्क्रीन पर दो वीडियो सो हो रहा है देखिए और इन्जवा कीजिए जय हिंद